Dog couple का क्या अर्थ होता है ये आज की इस वीडियो में सीख लेते हैं। Dog couple का कई तरीके से इस्तेमाल किया जा सकता है। एक तो डॉग का मतलब होता है कुत्ता और कपल जो है हम जोड़े को कहते हैं, यानी कि पति पत्नी या प्रेमी प्रेमिका का जो जोड़ा होता है उसे कपल कहा जाता है। तो Dog couple का एक तो ये मतलब बन सकता है कि कुत्ते का जोड़ा या कुत्तों का जोड़ा, लेकिन इसका कई बार थोड़ा प्लेफुल या मेटाफोरिकल सेंस में भी इस्तेमाल किया जाता है, तो उसको थोड़ा समझ लेते हैं। The term dog couple can be used in a meaningful or metaphorical sense to refer to two people who share qualities similar to the loyalty, companionship and affection often associated with dogs. यानी कि कुत्तों को जैसे बहुत वफादार माना जाता है, यानी कि कुत्तों का जो पॉजिटिव गुण की अगर हम बात करें तो लॉयल्टी, कंपेनियनशिप यानी कि एक दूसरे का साथ निभाने की जो एक भावना होती है वो, या जो प्रेम होता है, अफेक्शन होता है, वैसा ही जो अफेक्शन, वैसी ही लॉयल्टी, वैसा ही प्रेम किसी एक कपल के बीच में, यानी एक लड़का लड़की या प्रेमी प्रेमिका या पति पत्नी के बीच में देखा जाता है, तो उसको मेटाफोरिकल रूप में हम Dog couple कहते हैं। और हो सकता है इसका और भी किसी अन्य सेंस में भी इस्तेमाल किया जाता हो।
अब आप ऐसे ही किसी भी वर्ड का मतलब हिंदी और English में यूट्यूब पर सर्च कर सकते हैं, आपको मेरी वीडियो मिल जाएगी जिसमें आप बिना किसी फालतू बकवास के सीधा उस वर्ड का मतलब समझ पाएंगे। तो ऐसी ही वीडियोस को देखते रहने के लिए चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को प्रेस करें।